इंडिया में middle class family के लिए बेहतरीन गाड़ियां कौन सी हैं तो इस वीडियो में मैं आपको 10 गाड़ियां बताऊंगा जो के middle class के लिए perfect हैं और सस्तिकार भी हैं जानिए इस वीडियो में चलिए शुरू करते हैं टॉपलिस प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए आरती एस पैरेसो एक 5-setter hatchback कार है गाड़े में आपको अच्छा खासा cabin space मिल जाता है एस पैरेसो का transmission काफी smooth है और इसका turning radius भी काफी कम है एस पैरेसो एक बेहतरिन गाड़ी है middle class family के लिए ये कार इंडिया में सिरिफ petrol engine के option में मिलती है जिसमें की 1.0 litre petrol engine मिलता है उसका mileage है 21.4 kmpl का और कार के base variant के एक showroom कीमश शुरू होती है 3,70,000 रुपे से हुडाई सेंट्रो सेंट्रो एक five sitter hatchback कार है ये कार middle class family के लिए एक बेहतरिन कार है क्योंकि इसका interior अच्छा है और cabin space भी काफी अच्छा कासा है और हुडाई इस पे अच्छा कासा discount भी दे रही है ये कार इंडिया में सिर्फ पेट्रोल इंजन के option में मिलती है जिसमें की 1.1 लिटर पेट्रोल इंजन मिलता है काड़ी का mileage है 20.3 kmpl का और कार के base variant के एक showroom कीमश चार लाग 57,000 रुपे से मारूती वैगनार वैगनार भी एक 5-6 लिटर हैजबेक कार है वैगनार काफी popular हैजबेक कार है इसमें आपको ज़्यादा space, comfort, अच्छी कासी looking और सबसे जरूरी बात यह है कि ये value for money कार है और इसकी रेसेल value काफी अच्छी है वैगनार में आपको CNG का option भी मिलता है ये का 22 KMPL तक यानि 20 KMPL जो होगा 1.2 लिटर वाले का और 22 KMPL वाले का और 22 KMPL वाले का और गाड़ी के विस्पीरिन के एक शोरूम कीमद है 4,57,000 रुपे से माड़ती सिलेरियो सिलेरियो एक low maintenance वाली गाड़ी है जिसको काफी लोग खरीदेते हैं गाड़ी में ठीक टाक features मिल जाते हैं और CNG का option भी मिलता है और ये कार्शरी पैट्रोल इंजन के option में मिलते है जिसमें के 1.0 लिटर पैट्रोल इंजन मिलता है जिसका माइले है 21.63 K MPL का और गाड़ी के base variant के एक शोरूंग के मते 4,47,000 रूपे से टाटा एल्ट्रोज एक 5-6 रहच्पेक कार है इस कार की build quality काफी अच्छी है बेहतरीन feature और लाजवाब comfort मिलता है ये गाड़ी सबसे safest गाड़ी हो में से एक है इंडिया में और कार में पैट्रोल और डिजल engine मिलता है जिसका mileage है 23 kmpl का गाड़ी के base variant के एक शोरूंग कीमत है 5,29,000 रूपे से हुड़ाई grand i10 news i10 news एक 5-6 रहच्पेक कार है इस कार की looking feature suspension बहुत ही बेहतरीन है ये कार city के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी कार है और गाड़ी में डिजल और पैट्रोल दोन इंजन क option मिलता है जिसमें की 1.2 लिटर पैट्रोल इंजन जिसका mileage है 20.7 kmpl का और डिजल में भी 1.2 लिटर इंजन मिलता है जिसका mileage है 26 kmpl गाड़ी के base variant के एक शोरूंग कीमत है 5,4,000 रूपे से मारती बलीनो बलीनो एक 5-seater hatchback कार है बलीनो का mileage, reliability, features पर काफी सारे space मिलता है गाड़ी में इस कार के sits काफी comfortable है ये कार डिजल और पैट्रोल दोन इंजन के option में मिलती है इंडिया में जिसमें की 1.2 लिटर पैट्रोल इंजन जिसका mileage है 21 kmpl का डिजल में 1.3 लिटर इंजन मिलता है इसका mileage 27 kmpl का, कार के base variant के एक showroom कीमत है 5,63,000 रुपे से Hyundai Elite i20 i20 एक 5-6 लिटर hatchback कार है ये कार एक ऐसी कार है जिसमें आपको काफी सारा premium features मिलते है इस कारी की sales भी अच्छी कासी होती है और कार का style और looking काफी अच्छी है ये कार भी diesel और पैट्रोल दोन इंजन के option में मिलती है इसमें की 1.2 लिटर पैट्रोल इंजन मिलता है जिस इसमें 1.4 लिटर इंजन मिलता है इसका माईले है 22.54 kmpl का ये कार भी middle class family के लिए perfect कार है और कार की कीमत है 5.69 रुपे से Ford Company की Figo Figo भी 5-6 टर हैजबेक कार है गाड़े में अच्छे features मिलते हैं और इसका diesel इंजन काफी अच्छा है सबसे जादा ये गाड़े diesel इंजन के option में मिलती है और बिक्ती भी उसी में है इसकी maintenance cost भी काफी कम है ये कार इंडिया में diesel और पैट्रोल दोन इंजन के option में मिलत 24.4 KMPL का और कार की कीमत है 5,49 रुपे से ये भी कार middle class family के लिए perfect है और काफी खुबसूरत कार है फिर आईए मारती desire डिजायर एक five-seater sedan car है ये इस list में सरिफ एक ही sedan car आईए जो family के लिए perfect है वैसो desire car सबसे जादा टेक्सी में भी बिक्ती है desire में आपको बेहतरीन space, mileage, reliability और features मिलते है इसका acceleration बहुत अच्छा है और ये एक और इस car की resale value भी काफी हाई है ये कार इंडिया में diesel और petrol दोने engine के option में मिलती है इसमें की 1.2 litre petrol engine जिसका mileage 21.21 kmpl का और डिजल में 1.3 litre engine मिलता है जिसका mileage 28.4 kmpl का और car के base variant के एक शोरूम की में शुरू होती है पाँच लाग बैस याजार रुपे से तो ये 10 गाड़िया वो हैं जो middle class family के लिए perfect मानी गई है आपको इन कारों में कौन सी कार सबसे अच्छी लगी हमें comment box में आप जरूर बताइए